नमस्कार विद्यार्थियों आपका स्वागत है आपके अपने वेदिका क्लासेज के यूटूब चैनल में आज हम बात करेंगे एलेक्ट्सेन और वायरमेन फस्ट एयर थेयरिस अब्जेक्ट को मस्ट कुशिंस की जो आप केंसीविटीव एक्जाम और विविन परकार की प्रत्योगिता परिक्षाओं के दस्टी से बहुत ही महत्त पूर्ण है अगर आप आई टे फस्ट एयर के फाइनल होने वाले एक्जाम के तियारी कर रहे हैं या फिर किसी कम्पिटिशन के तियारी कर रहे हैं ता आप वीडियो को पूरा जरूर देखें आज का अपना पहला कुशिन है home theater wiring को power wiring के साथ नहीं चलाना चाहिए क्यों यानि आपने देखा होगा अपने घर में एक home theater wiring और power wiring को साथ में नहीं चलाया जाता उसका रिजन क्या है option E, home theater wiring में लिकेज करण से बचे आपका वज़ओत के आपोरती में बिछली की खपत को कम करें तो यहाँ पे आपका C option right answer होगा ओडियो वीडियो सिस्टम में वैदूतिक हसेब से बचने के लिए ओडियो और पावर वाइनिंग को लग रखा जाता है नेक्स्ट कुशन अपना है यदि अर्थ पाइब के लंबाई बड़ा ही जायती है तो अर्थ के परतिरोध का मान क्या होगा पड़ेगा गटेगा या क्या रहेगा यहाँ पे आपका option है समान रहेगा B पड़ेगा C गटेगा D अनन्द रहेगा तो यहाँ पे आपका C option right answer होगा गटेगा नेक्स्ट कुशन है पोटेबल उपकरण को संचालित करने के लिए किस परकार के समान का परियोग किया जाता है A Safety Accessories B Holding Accessories C Outlet Accessories D आपका Controlling Accessories तो यहाँ पे आपका C option right answer होगा निर्गत समान या Outlet Accessories का परियोग किया जाता है नेक्स्ट कुशन है उचित कारियव है बुनियादी सुरुक्सा के लिए कौन से कुचालक पदार्थ का परियोग किया जाता है आउशक है आपका A दोरा कुचालक B कारियात्मक कुचालक C परबलतित कुचालक D पूरा कुचालक तो यहाँ पे आपका B option right answer होगा कारियात्मक कुचालक नेक्स्ट कुचिन अपना फ्यूज किस परकार के समान के अंदर गत आता है यानि कौन सी असेसरीज के इन फ्यूज को काउंट किया जाएगा A control असेसरी B holding असेसरी C safety असेसरी D आपका outlet असेसरी अब इनको पता है fuse है जो आने वाली लाइन के सीरीज में लगा जाता है safety चे सम्मन दिता है तो यहाँ पे C option आपका right answer होगा safety असेसरीज next question है आपका ECC का विस्तार क्या है यानि full form क्या होगी ECC की तो यह गए option में आपका B option right answer होगा earth continuity conductor next question है halogen lamp के लिए कौन से परकार की MCB के परियोगत की जाती है L सरंखला MCB G सरंखला MCB BC सरंखला MCB और next है आपका L वे G सरंखला MCB तो यहाँ पे आपका B option right answer होगा G सरंखला MCB आप सब को पता है जब question हिंदी और English दोनों language में दे रखा हो तो आपको English language दोनों भी थोड़ा दियान में जाती है इसमें थोड़ा MS printing हो गया तो अंगलिस वाला राइट है आपका G सरंखला MCB B option है आपका right answer होगा next question है आपका 300 watt से उपर के लेंप के लिए किस परकार के लेंप धारका पुरियोगत किया जाता है जो आपका blub होगा उसके पीछे भी screw की चूड़ियां होती है और जो holder होता है उसमें भी चूड़ियां होती है ताकि blub को उस इस holder के अंदर आगे screw करके उसके कस दिया जाता है B option आपका right answer होगा next question है AWG का विस्तारूप यानि full form क्या होगी AWG देखो आपने SWG तो नाम सुना होगा तो यहाँ पर आगया AWG SWG की तो आप सबको पता है A standard wire gauge AWG की हो जाएगा American wire gauge यह option आपका इसका right answer होगा next question है कि B.I.S. पर्तिक का क्या नाम है यानि आगे एक symbol दे रखा है और symbol पूछा यह symbol का क्या नाम है देखो विद्यार तो जल्दी सभी परकार के symbol से सम्मदिते की वीडियो लाई जाएगी जिसके अंदर सभी परकार के electrical के electronics के symbols का पून रूप से विस्तार से आपको द्यन करवाए जाएगा तो यह जो symbol दे रखा है इसमें देखना है lamp का है, two-way switch का है intermediator switch का है या बहु इस्तती switch का है तो दिया गया symbol आपका intermediator switch से सम्मदिता है तो यहाँ पर c option आपका right answer होगा next question है कि आरेक का परकार क्या है यानि आगा आपको diagram दे रखा है और पुछा यह कौन सा है आपका wiring आरेक है परिपत आरेक है, इस्तापन आरेक है या layout आरेक है तो यहाँ पर दिया कर जो आरेक है आपका यह wiring आरेक से सम्मदिता है यानि wiring की वी है आपके तो यहाँ पर यह option आपका right answer होगा next question देखेंगे BIS के अनुसार एकल चरण घरेलू wiring में तामबा आर्थ निरंतरता कंडेक्टर नियूनतमाकार होगा यानि जो BIS के अनुसार सिंगल फेज बाइरिंग में गरों के अंदर जो तामबा आर्थ निरंतरता कंडेक्टर का नियूनतमाकार कितना होगा तो दियेगे चार option को पनाच्छे से पढ़ेंगे तो आपका D option right answer होगा 1.5 mm का आपको अर्थिंग के अंदर परियोग करना है Next question है आपका मुझूदा आर्थ से निरंतमान को कम करने के लिए किस पद्दती का परियोग किया जाता है A आपका इलेक्टरोड की लंबाई बढ़ाने के लिए B धर्थि के गड़ों में हमेशा गिला रखने की इस्तिति के लिए C आपका गड़े और रेत को चारकोल बरना D आपका है बूइलेक्टरोड का व्यास बढ़ाना तो यहाँ पर आनी कहना का मतलब क्या है अर्थ परतिरोड के मान को कम करने के लिए किस परदति का परियोग किया जाएगा यहाँ पर आपको पता है B उप्सन राइट आंसर होगा गड़े को हमेशा गिला रखना होता है तो B उप्सन आपका राइट आंसर होगा नेक्ट कुशन देखेंगे अर्थ परतिरोड परिक्षक का परियोग करके अर्थ के परतिरोड कमापने के लिए ऐसी क्या हो सकता है क्यों है तो A करंट की नीमन करने के लिए वोल्टेज पात को बढ़ाने के लिए वोल्टेज पात को गटाने के लिए नेक्स्ट कुशिन अपना है कि सिंगल फेज एसी वाइरिंग परिपत में वोल्टेज बात निकालने का फॉर्मूला क्या होता है वोल्टेज ड्रोप ग्याद करने का तो अपने को पता है विवम का नियम कहता है वी बराबर आई यार तो दीए कि ओप्सन को उच्छे से बार कितना होगा यानि एक आपका जो सब सर्किट बनाया जाता है उसके लिए अधिकतम लोड को कितना रखेंगे तो दिये के ओप्सन में आपका डियो अप्सन राइट आंसर होगा तीन हजार वार्ट नेक्स्ट कुशिन है उब्वोकता मुख्य बोर्ड में सेवा सेयोज त liberate दो इस अवस्तान किस से जुड़ाव है उर्जा मापी यानि आपको पता है यह वार निखकर، फिर प्सन निकलने वालの जो लाइण है तो आपने उर्जा मापी मेटर कहते हैं नेक्स्ट कुछिन अपना है घरेलू वाइरिंग इस्तापना में परिक्षन का परकार क्या है यानि आप आपके एक टेस्टिंग का देरख है डाइग्राम और पुछा है यह कौन सा टेस्टिंग किट है ए पॉलर्टी टेस्ट बी कंटिनुटी ओपन सर्कीट टेस्ट सी आपका चालक के में दिये कुछ अलक परति रोज जांच तो यहां पर आपका एप्सन राइट आंसर होगा पॉलर्टी टेस्ट किया जा रहा है इस डाइग्राम को देखने से आपको पता चल रहा है तो एप् पांच आर इंटू फुल लोड करंट नेक्स्ट कुशिन आपका विवितता गुणां की गणना करने के लिए कौन से फोर्मूले का परियोग किया जाएगा तो चार फोर्मूले दे रहें आपको डाइवर्स्टी फेक्टर के तो सी ओप्सन इसके अंदर आइट आंसर होगा डाइवर्स्टी फेक्टर ग्याद करनेगा यह थे आज के अपने कुश मैतापॉर्ण कुश्यंस जो आपके अंसिविटी एक्जाम और विविन परकार की प्रचक्ता परिक्साओं की दस्ठीचे बहुती मैतापूर्ण है अगर आपको वीडियो अच्छा लगी तो लाइक जरूर करें आप चैनल पर नए है तो चैनल को सस्क्राइब करना ना भूले धन्यवाद